हमारा मार्गदर्शन कर रही है। श्रावण मास ध्यान में तल्लीन हो गए। बीतक के अवतरण का भी एक विशेष घटनाक्रम है। श्रावण मास, जिसको गुजरात में आषाढ़ मास कहते हैं, श्रावण मास की तीज का समय था। उस दिन श्री महामती जी ने कोई चर्चा नहीं की, प्रातःकाल से ही ध्यान में बैठे रह गए। आपको विदित होगा, विक्रम संवत सत्रह सौ अड़तालीस में मार्फत सागर की वाणी अवतरित होती है। मार्फत सागर के अवतरण के पश्चात कोई ग्रंथ नहीं उतरा, केवल धाम चलने के संबंध में प्रकरण उतरते रहे। अड़तालीस के पश्चात श्री महामती जी ध्यान में तल्लीन हो गए। किसके? उस मूल स्वरूप के ध्यान में जो परम धाम की आत्माओं का अभिष्ट है। पूरी वाणी का एक ही सार तत्व है, हम युगल स्वरूप को अपने धाम हृदय में बसा लें। स्वयं करके दिखाना था। हादी किसको कहते हैं? जो हिदायत दे, जो स्वयं चलकर सभी परमात्माओं को प्रेरित करे कि मैंने यह किया है और तुम्हें भी करना है। कैसी विडंबना है कि स्वयं अक्षरातीत जिस तन में बैठे हों वह स्वयं वह तन स्वयं ध्यान कर रहा है युगल स्वरूप का। और जिस समाज में ये लीला हुई उस समाज के ही सुंदर साथ आज उतावले होकर कहते हैं कि वाणी में चितवनी करना कहाँ लिखा है? चितवनी ही तो हमारा आहार है। चितवनी के द्वारा ही हम परम धाम को देख सकते हैं, चितवनी के द्वारा युगल स्वरूप को देख सकते हैं, हम अपनी आत्मा को जागृत करके देख सकते हैं। यह सारी लीला सत्रह सौ अड़तालीस से इक्यावन तक तीन वर्षों तक स्वयं श्री महामती जी ने की। और इसके पहले सत्रह सौ चालीस में जैसे ही पन्ना जी में पदार्पण हुआ था, प्रातःकाल भी चितवनी कराई जाती थी और सायंकाल भी चितवनी कराई जाती थी। लेकिन आज वही समाज दुख के साथ कहना पड़ता है, चितवनी से कोसों दूर हो चुका है। प्रसंग यह है, उस दिन श्री जी ने भोजन नहीं किया दोपहर को, प्रातःकाल के ध्यान में बैठे थे, तो जब तक श्री जी भोजन न करें सुंदर साथ कहाँ से भोजन कर सकते थे? इसलिए सब सुंदर साथ भी भूखे रहे। संध्या समय श्री जी की आंख खुली, देखा कि सब सुंदर साथ सामने बैठे हैं बंगला जी दरबार में। सबको आदेश दिया कि किसी ने भोजन नहीं किया, जाओ सब भोजन करके आओ। सबको शक होने लगा था कि आज श्री जी ने तो अपनी आंखें ही नहीं खोली थी, कहीं अपनी लीला को छिपाने तो नहीं जा रहे।
जल्दी जल्दी जो कुछ हो सकता था थोड़ा सा भोजन बनाया और भोजन करके फिर आकर के बैठ गए। श्री जी पुनः ध्यानावस्थित हो गए। पूरी रात बीतती है। प्रातः काल जब आखिरी पहर शुरू हो रहा, समाप्त हो रहा था, सवा पांच बजे के आसपास श्री जी ने लीला को छिपा दिया। आशय का तात्पर्य यह नहीं कि शरीर छूट गया। समाधि में एक ऐसी अवस्था आती है जिसमें लगता है कि शरीर छूट गया, हृदय की धड़कन बंद हो जाती है, शरीर का कोई भी व्यापार नहीं होता, सांस आना जाना बंद हो जाता है। सबने समझ लिया कि लगता है श्री जी का देह त्याग हो गया। इधर महाराजा छत्रसाल जी के पास सूचना भेजी जा चुकी थी। श्री जी को अपनी लीला छिपाने की छिपाने की जो भावना थी उसका आभास छत्रसाल जी को होने लगा था। महाराजा छत्रसाल जी अपने घोड़े भले भाई पर चढ़कर के नदी को पार करने का प्रयास करते हैं। उस समय आजकल की तरह पुल नहीं था, लेकिन मिलने की इतनी तड़प थी कि श्री छत्रसाल जी ने अपना घोड़ा के नदी में छलांग लगा दिया घोड़े से। भाव इतना तेज था कि घोड़ा भी बहने लगा। किसी तरह से पार छत्रसाल जी आए, देखा तो पन्ना जी का हृदय दृश्य बहुत हृदय विदारक था। श्री जी के अंतर्ध्यान की सूचना जिसको जहां मिली वहीं गिरा और शरीर छोड़ दिया। ये संसार में एक अभूतपूर्व घटना है। संसार में बड़े बड़े महापुरुष आए, किसी ने उनके वियोग में शरीर नहीं छोड़ा। योगेश्वर श्री कृष्ण जी ने भी अपना तन छोड़ा, मर्यादा पुरुषोत्तम राम ने भी छोड़ा, गौतम बुद्ध ने छोड़ा, ईसा मसीह ने छोड़ा, मोहम्मद साहब ने छोड़ा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ कि शरीर छोड़ने की बात सुनते ही अनेकों ने तन छोड़ दिया। जिस तन के साथ इतने दिन साथ रहे थे, परम धाम की ब्रह्मवाणी का रस स्वादन किया था, जिनकी कृपा की छत्र छाया में बैठकर यहीं बैठे बैठे परम धाम के एक एक पक्ष में विचरण किया था, उस तन का ओझल होना किसी को भी सहन नहीं था। क्यामतनामा में कहा है, सुनत बिछोहा हादी का पीछे साबित रागे पिंड, धिक धिक पड़ो तीन अकलें वह ना ही वतनी अखंड। वो परम धाम की ब्रह्मात्मा ही नहीं है जो अपने प्राणेश्वर अक्षरातीत का वियोग सहन कर सके।
मेरे कहने का आशय नहीं है कि आज भी सभी छोड़ दें, ये तो हमें तत्वज्ञान से समझना होगा कि अक्षरातीत कहीं भी अलग नहीं है। महाराजा छत्रसाल जी जैसे पद्मावतीपुरी में प्रवेश करते हैं, उनको चारों तरफ सन्नाटा दिखाई देता है। बंगला जी दरबार में आते हैं, सब शांत बैठे हैं, जिधर देखिए उधर ब्रह्ममुनियों के तन मुर्दावस्था में पड़े हुए हैं, कितनों ने शरीर छोड़ दिया है। छत्रसाल जी को समझते देर नहीं लगी कि स्थिति क्या है। वे विलख विलख रोने लगते हैं कि प्राणेश्वर अक्षरातीत, आपका छत्ता आपके सामने आया है, आपको मेरे से बातें करनी पड़ेगी। लेकिन कोई आवाज नहीं आती है। छत्रसाल जी कोई असह्य हो जाता है और उन्होंने अपनी तलवार निकाल ली कि यह कहते हुए कि जिस तलवार से मैंने यवनों का सिर काटा है, अब वही तलवार मेरा भी प्राणांत कर सकती है। जैसी तलवार निकालकर अब अपनी हत्या करना चाहते हैं, आत्महत्या करना चाहते हैं, श्री जी हंसते हुए पकड़ लेते हैं। कहते हैं कि छत्ता, क्या तूने इस मेहराज के तन को ही केवल अक्षरातीत समझता था? मैं तो देख सभी आत्माओं के धाम हृदय में मैं ही रहता हूं। जब तेरा घोड़ा के नदी में डूब रहा था तो तुझे किसने बताया था? मेरी पीठ पर देख, तेरे घोड़ों के खूर के निशान बने। छत्रसाल जी को देखकर सांत्वना हुई, कहा कि छत्ता, तुम्हारे ऊपर बहुत बड़ा उत्तरदायित्व है। प्रकृति की मर्यादा को निभाने के लिए मैं केवल लीला में ओझल हो रहा हूं, यथार्थ में नहीं। मैं सभी आत्माओं के दिल में रहूंगा। इन गुनहगारों के दिल को अर्ज कर बैठे मेरे मान। छत्ता को कहते हैं कि महाराजा जी सो कहिया, एक देखत हो तुम, तिस वास्ते सेवा साथ की सौंप चलत है हम। सब सुंदर साथ का उत्तरदायित्व मैं तुमको देता हूं कि सब सुंदर साथ को जगाना, सबको प्रेम के सूत्र में बांधे रखना और इनके हृदय में ही मेरी बैठक देखना। महाराजा छत्रसाल जी को यह सेवा कार्य का आदेश देकर श्री जी पुनः ध्यानावस्था में हो गए और उस तन को गुमट जी में पधरा दिया गया। फिर भी सुंदर साथ को असह्य था श्री जी का अंतर्ध्यान, सहन नहीं हो पा रहा था। श्री जी ने कहा कि कोई बात नहीं, मैं तुमसे मिलता रहूंगा। एक वर्ष तक दर्शन लीला चलती रही।
केशवदास जी से वाणी की जिल्दें बांधनी थी, सभी ग्रंथों का संग्रह करवाना था। लालदास जी से कुछ अलग लीला करवानी थी, मुकुंद दास जी जी से कुछ और सेवा लेनी थी, महाराजा छत्रसाल जी से कुछ और सेवा लेती लेनी थी। ये दो तन तले कदम के आत्म पर आत्म। हमारा परात्म का तन धनी के चरणों में है, तो हमारी आत्मा का तन भी धनी के चरणों में है। इस तन को कितनी देर तक इस दुनिया में रहना है, इसका निर्णय मूल स्वरूप के हाथ में है। लालदास जी भी लिखते हैं, क्या मैं ही इतने कठोर हृदय का हूं कि इतने सुंदर साथ तन छोड़ दिए और मैं ये संसार में जागनी कार्य के लिए बैठा हूं। लेकिन नहीं, जो मूल स्वरूप का आदेश होता है उसका उल्लंघन कौन कर सकता है। लालदास जी के तन से यह पूरा घटनाक्रम लिखा जाना था और लालदास जी को यह सेवा सौंपी जाती है। लालदास जी इस पूरे बीतक का पहले प्रकरण से लेकर मोमिन सेवे कर मरद से होते हुए जो आखिरी यहाँ ते ही खड़े रहे जाके धनिये पकड़े हाथ, उस चौपाई तक जो बीतक की अंतिम चौपाई है लालदास जी ने रचना की। आज वह बीतक हमारा मार्गदर्शन कर रही है।